मध्य प्रदेश की बड़वाह जनपद पंचायत से लगी housing board colony, Vivekanand Nagar, Saraswati Nagar सहित बड़वाह कस्बा पंचायत क्षेत्र में जगह जगह गंदगी का अंबार लगा हुआ है। कहीं ड्रेनेज लाइन चोक पड़ी है तो कहीं रोड पर ही गंदा बदबूदार पानी बहता हुआ दिखाई दे जाएगा। स्वच्छता अभियान की यहाँ पोल खुलती हुई साफ दिखाई देती है। कॉलोनी वासियों ने जन सुनवाई सहित अनेक अधिकारियों को शिकायतें की हैं, लेकिन हाल बेहाल ही रहा। अब वार्डवासी डरे हुए हैं तो वहीं उनका कहना है कि महामारी फैल रही है, कोई पॉजिटिव व्यक्ति निकला तो उसकी जवाबदारी प्रशासन की होगी। बहरहाल अधिकारियों के चक्कर काट काट कर हम परेशान हो गए हैं। वॉइस ऑफ राइट्स के लिए बड़वाह से गोविंद शर्मा की रिपोर्ट।
कोरोना की महामारी है यहाँ पर, ना तो कचरा गाड़ी आ रही है, ना सैनिटाइजर मशीन करने आ रहे हैं और यहाँ नाली में बहुत पानी गंदे जम रहे हैं हमारे यहाँ, कचरे भी बहुत सारे हो रहे हैं। पानी की व्यवस्था नहीं है, लाइट की व्यवस्था नहीं है, ना रोड की व्यवस्था है यहाँ पे। हम लोग बहुत परेशानी झेल रहे हैं विवेकानंद नगर की।
क्या नाम?
बहुत बार गए हम लोग पंचायत, सब जनपद में भी गए, सब जगह गए, कहीं से नहीं सुनवाई हो रही हमारी।
क्या नाम है आपका?
विभा सिंह।
हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी बड़वाह कस्बा पंचायत के निवासी हैं। कोरोना महामारी के इस दौर में यहाँ के सफाई वगैरह कुछ हो नहीं रही है। ये जो टंकी है पानी की, इसके कई सालों से सफाई नहीं हुई है और ये ड्रेनेज टोटल चोक चोक पड़ी हुई है। इसे भी सफाई कराना आगामी वर्षा काल को देखते हुए इसको भी सफाई की बहुत आवश्यकता है और यहाँ पे सफाई की कोई पंचायत द्वारा कोई कर्मी ध्यान दे नहीं रही है।
इस संबंध में आपने पहले कोई शिकायत करी?
हाँ इस, इसके समय पहले भी हम शिकायत कर चुके हैं, जन सुनवाई में भी कर चुके हैं, पंचायत हाउसिंग बोर्ड को भी हम लिखित में शिकायत कर चुके हैं, पर कोई सुनवाई नहीं हो रही। जो हाउसिंग बोर्ड में जो पानी सप्लाई होता है कुएँ से, इसका पानी टंकी के द्वारा पूरे हाउसिंग बोर्ड में सप्लाई होता है। वो कुएँ भी संक्रमित है, आसपास सभी सुअर वगैरह स्वच्छंद घूमते रहते हैं, इससे भी कोरोना महामारी फैलने का डर हमेशा बना रहता है।
सबसे पहले तो मैं श्रीमान आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद करूँगा कि हमारी सूचना पर आप लोग यहाँ आए, क्योंकि प्रशासन तो हमारी कोई सुध ले नहीं रहा है, ना पंचायत के कोई कर्मी हो या कोई हमारी ऐसी कोई समस्या नहीं रहे। अभी आप सबको लोगों को यहाँ पर ये जो समस्या बताई है कि देख रहे हैं कि, कि इस अवधि में हम कैसे पानी पीते होंगे और अपने मतलब परिवार को देख रहे हैं। अभी हाल ही में कॉलोनी में एक संदिग्ध कोरोना का संक्रमित पाया गया है। भगवान ना करे कि कोई ऐसी पॉजिटिव रिपोर्ट आए, फिर भी अगर ऐसी स्थिति में यहाँ पर ये हाल रहे तो यहाँ ज़रूर कोई ना कोई बड़ी बीमारी को हम हादसे को इंतज़ार कर रहे हैं। प्रशासन से भी कर चुके हैं, जन सुनवाई में भी हम शिकायत कर चुके हैं। विगत तीन माह से यहाँ स्ट्रीट लाइट बंद है, पूरी कॉलोनी में अंधेरा फैला हुआ है और अभी इस तरह की यहाँ ये जो पानी की समस्या, गंदा पानी हम जो पीने को मजबूर हैं, हमारा प्रशासन से और आप सभी से बस यही निवेदन है कि हमारी समस्याओं को जल्द से जल्द दुरुस्त किया जाए।
हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में जो पानी का ड्रेनेज व्यवस्था है, ये नहीं हो पा रही है। इसका पानी पूरा चोक हो जाता है, बारिश में पूरा मलेरिया, डेंगू ऐसे पेशेंट हो जाते हैं और उसके विवेकानंद में उसमें एक पेशेंट भी निकले हैं। अभी फ़िलहाल जो कोरोना चल रहा है उसमें एक पेशेंट अभी हाउसिंग बोर्ड का आया है जो संदिग्ध हालत में। अगर इस प्रकार की किसी हालत होती तो पंचायत पूरी तरह से जवाबदार रहेगा।